हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ेंगे class 9 की हिंदी की बुक Kshitij की chapter नंबर 8। और ये chapter नंबर 8 गद्य खंड की लास्ट चैप्टर है और इस चैप्टर का नाम है ek kutta aur ek Maina. इसके लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। यहाँ पर उनकी जीवनी दी गई है, आप चाहें तो उन्हें पढ़ सकते हैं। फिलहाल इस चैप्टर की हिंट क्या है, इस चैप्टर में आखिर लिखा क्या है, ये हम लोग पढ़ लेते हैं, राइट। ओके, तो यहाँ लिखा है ek kutta aur ek Maina. निबंध में न केवल पशु पक्षियों के प्रति मानवीय प्रद-, मानवीय प्रेम प्रदर्शित है, बल्कि पशु पक्षियों से मिलने वाले प्रेम, भक्ति, विनोद और करुणा जैसे मानवीय भावों का विस्तार भी है। ये जो चैप्टर है जिसका नाम है ek kutta aur ek Maina, ये एक निबंध है और इस निबंध में सिर्फ पशु पक्षी जो, अ, मनुष्यों के लिए जो उनका प्रेम है, यही सिर्फ इसमें प्रदर्शित नहीं है, बल्कि पशु पक्षी से जो प्रेम मिलती है मानव को, जो भक्ति मिलती है, जो विनोद और करुणा, जो दया भाव मिलती है, उसका भी विस्तार इस निबंध में किया गया है। इस निब-, इसमें रविंद्रनाथ की कविताओं और उनसे जुड़ी स्मृतियों के सहारे गुरुदेव की संवेदनशीलता, आंतरिक विराटता और सहजता के चित्र तो उकेरे ही गए हैं, पशु पक्षियों के संवेदनशील जीवन का भी बहुत सूक्ष्म निरीक्षण है। तो जो ये निबंध है इसमें रविंद्रनाथ टैगोर जी की जितनी कविताएँ हैं उनमें से कुछ कविताओं के बारे में भी इसमें लिखा गया है, इस, इस चैप्टर, इस निबंध में बताया गया है। और रविंद्रनाथ की जो यादों के सहारे गुरुदेव की जो संवेदनशीलता है, गुरुदेव जितने भी सारे जानवरों के प्रति उनकी संवेदनशीलता थी, उनकी, उनके मन की जो आंतरिक स्थिति थी, आंतरिक विराटता थी और सहजता के चित्र तो उकेरे ही गए हैं इस निबंध में। साथ ही साथ, साथ पशु पक्षियों के संवेदनशील जीवन का भी बहुत सूक्ष्म निरीक्षण है। यानी कि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपने जीवन में जितनी भी सारी सूक्ष्म निरीक्षण किए हैं, बहुत सारे लोगों को जो चीज़ें नज़र नहीं आती हैं जानवरों में, लेकिन रविंद्रनाथ टैगोर एक वो अपनी सूक्ष्म दृष्टि से, दूर दृष्टि से वो भी जानवरों के बारे में समझ जाते थे और अपनी कविताओं में उसे उकेरते थे, राइट। ये निबंध सभी जीवों से प्रेम की प्रेरणा देता है। और जो ये निबंध हम लोग पढ़ने वाले हैं ek kutta aur ek Maina, इस निबंध में जितने सारे जीव हैं उनसे प्रेम करने की प्रेरणा हमें इस निबंध से मिलती है। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। आज से कई वर्ष पहले गुरुदेव के मन में आया कि शांति निकेतन को छोड़कर कहीं अन्यत्र जाएं। स्वास्थ्य बहुत अच्छा नहीं था, शायद इसलिए या पता नहीं क्यों तय पाया कि वे श्री निकेतन के पुराने तीन मंजिले मकान में कुछ दिन रहें। तो यहाँ पर जो राइटर हैं, लेखक हैं, वो क्या कह रहे हैं कि आज से जिस वक्त राइटर लिख रहे थे उस वक्त वो कहते हैं कि उस समय से कई साल पहले गुरुदेव के ये मन में आया था कि वो शांति निकेतन को छोड़कर कहीं दूसरी जगह जाए।
राइट। उनका जो हेल्थ था अच्छा नहीं था या फिर कोई और बात थी ये पता नहीं है, लेकिन फिर भी ये तय पाया कि वो श्री निकेतन यानी कि शांति निकेतन को छोड़कर वो श्री निकेतन के पुराने तीन मंजिला जो मकान है उसमें कुछ दिन वो रहेंगे। शायद मौज में आकर ही उन्होंने ये निर्णय किया हो, वो वे सबसे ऊपर के तल्ले में रहने लगे। अब यहाँ पर लेखक क्या कहते हैं कि ये जो उनका निर्णय था, शायद वो ये निर्णय मौज में ही आकर, मज़े में ही आकर उन्होंने ये निर्णय ले लिया होगा और वे उस मंजिल के, तीन मंजिले मकान के सबसे ऊपर तल्ले में रहने लगे। उन दिनों ऊपर तक पहुंचने के लिए लोहे की चक्करदार सीढ़ियां थीं और वृद्ध और क्षीण वपु रविंद्रनाथ के लिए उस पर चढ़ सकना असंभव था। फिर भी बड़ी बड़ी कठिनाई से उन्हें वहां ले जाया जा सका। तो यहाँ राइटर क्या कहते हैं कि हालांकि उन्होंने तो ये निर्णय ले लिया कि वो श्री निकेतन के पुराने तीन मंजिले मकान में रहेंगे और सबसे ऊपर वाले तल्ले में रहेंगे, राइट। लेकिन ऊपर वाले तल्ले में जाने के लिए ये चक्करदार सीढ़ियाँ थी, राइट, इस तरह से कुछ चक्करदार सीढ़ियाँ थी। और चूँकि रविंद्रनाथ टैगोर जी बहुत वृद्ध हो गए थे, बहुत कमज़ोर हो गए थे, इसलिए उन चक्करदार सीढ़ियों पर चढ़ना उनके लिए असंभव था, इम्पॉसिबल की तरह था। लेकिन फिर भी बड़ी कठिनाई से ही उन्हें उस ऊपर तल्ले में उन्हें ले जाया जा सका। ओके, उन दिनों छुट्टियां थीं, आश्रम के अधिकांश लोग बाहर चले गए थे। एक दिन हमने सपरिवार उनके दर्शन की ठानी। दर्शन को मैं जो यहाँ विशेष रूप से दर्शनीय बनाकर लिख रहा हूँ, उसका कारण ये है कि गुरुदेव के पास जब कभी मैं जाता था तो प्रायः वे कह ये कहकर मुस्कुरा देते थे कि दर्शनार्थी हैं क्या। तो यहाँ राइटर क्या कह रहे हैं कि उस उन दिनों छुट्टियां थीं और आश्रम के ज़्यादातर लोग क्या थे, आश्रम से बाहर चले गए थे। और एक दिन लेखक और उनके परिवार ने ये निश्चय किया कि वो जाकर रविंद्रनाथ जी के दर्शन करेंगे। और राइटर यहाँ ये कहते हैं कि दर्शन को वो यहाँ पर विशेष रूप से दर्शनीय बनाकर लिख रहे हैं। उसकी क्या कारण है? उसका कारण ये है कि गुरुदेव के पास जब भी लेखक जा जाया करते थे तो प्रायः वो ये कहकर मुस्कुरा देते थे। कौन? रविंद्रनाथ जी ये कहकर मुस्कुरा देते थे कि दर्शनार्थी हैं क्या। और वो ऐसा क्यों कहते थे ये हम आगे जानेंगे। आगे लिखते हैं लेखक के शुरू शुरू में मैं उनसे ऐसी बांग्ला में बात करता था जो वस्तुतः हिंदी मुहावरों का अनुवाद हुआ करती थी। तो लेखक यहाँ क्या कह रहे हैं कि जब वो शुरू शुरू में रविंद्रनाथ जी से मिला करते थे तो वो उनसे बांग्ला में बात किया करते थे, लेकिन जो बांग्ला में वो बात किया करते थे, जो वो मुहावरा कहते थे, वो हिंदी मुहावरों का ट्रांसलेट हुआ करती थी, राइट। आगे वो कहते हैं किसी बाहर के अतिथि को जब मैं उनके पास ले जाता था तो कहा करता था एक भद्र लोग अपना दर्शनेर जन्य एसेचन।
तो यहाँ पर राइटर कह रहे हैं कि जब भी किसी बाहर के मेहमान को जब वो रविंद्रनाथ जी से मिलाने के लिए ले जाया करते थे तो रविंद्रनाथ जी से क्या कहा करते थे कि एक भद्र आदमी आपके दर्शन के लिए आए हैं। और वो बांग्ला में कैसे बोलते थे, एक भद्रलोक আপনার দর্শনের জন্য এসেছেন, राइट, ऐसे बोला जाता है बांग्ला में। आगे वो कहते हैं कि ये बात हिंदी में जितनी प्रचलित है उतनी बांग्ला में नहीं। और ये ये वो ये भी बताते हैं कि जो ये बात वो कह रहे हैं वो हिंदी में बहुत ही ज़्यादा मशहूर है, हिंदी में ज़्यादा पॉपुलर है, बट बांग्ला में इतनी ज़्यादा पॉपुलर वो नहीं है। इसलिए गुरुदेव ज़रा मुस्कुरा देते थे। और बाद में मुझे मालूम हुआ कि मेरी ये भाषा बहुत अधिक पुस्तकीय है और गुरुदेव ने उस दर्शन शब्द को पकड़ लिया था। तो जैसे ही लेखक उनसे ये कहा करते थे तो गुरुदेव उनकी इन बातों को सुनकर मुस्कुरा देते थे। बाद में लेखक को ये मालूम हुआ कि उनकी भाषा बहुत अधिक पुस्तकीय है, यानी वो किताबी भाषा बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं। और गुरुदेव ने उनके जो सेंटेंस के जो दर्शन शब्द है उनको हमेशा पकड़ कर पकड़ लिया था। और जब भी वो मिलने जाया करते थे तभी वो गुरुदेव गुरुदेव जो है वो लेखक को कहा करते थे कि दर्शनार्थी हैं क्या, राइट। इसलिए जब कभी मैं असमय में पहुंच जाता था तो वे हंसकर पूछते थे, दर्शनार्थी लेकर आए हो क्या। इसलिए यहाँ पर लेखक कहते हैं कि यही वजह है कि जब भी वो बिना वक्त अगर गुरुदेव के पास पहुंच जाते थे तो गुरुदेव उनसे हंसकर पूछते थे कि क्या कोई दर्शनार्थी लेकर आए हो। यहाँ ये दुख के साथ कह देना चाहता हूँ कि अपने देश के दर्शनार्थियों में कितने ही इतने प्रगल्भ होते थे कि समय असमय, स्थान अस्थान, अवस्था अनवस्था की एकदम परवाह नहीं करते थे और रोकते रहने पर भी आ जाते थे। ऐसे दर्शनार्थियों से गुरुदेव कुछ भीत भीत से रहते थे। अस्तु, मैं मैं बाल बच्चों के एक दिन श्री निकेतन जा पहुंचा, कई दिनों से उन्हें देखा नहीं था। तो यहाँ पर राइटर यही कहते हैं कि ये दुख के साथ ये कह देना चाहता हूँ, यानी कि ये बात जो है वो दुख के साथ वो कहते हैं कि देश के जितने भी दर्शनार्थी हैं, जो भी दर्शन करने के लिए, जो भी मिलने के लिए जाते थे, वो इतने प्रगल्भ होते थे कि वो समय वक्त का कोई मतलब ही उन्हें नहीं था। दिन हो या रात हो, जगह वो ऐसी हो मिलने की या ना हो, कोई अवस्था हो या ना हो, इसकी एकदम परवाह नहीं करते थे और उन्हें रोकते रहने पर भी वो दर्शन के लिए आ जाया करते थे, वो मिलने के लिए आ जाया करते थे। ऐसे दर्शनार्थियों से, यानी कि जो लोग बिना समय की पहचान किए, बिना वक्त देखे, बिना जगह देखे आ जाते थे मिलने के लिए, तो ऐसे दर्शनार्थियों से, ऐसे लोगों से गुरुदेव हमेशा अलग-अलग से रह, रहना चाहते थे। एक दिन जो राइटर है वो अपने बाल बच्चों के साथ श्री निकेतन पर पहुंच जाते हैं, क्योंकि उन्होंने गुरुदेव को बहुत दिनों से नहीं देखा था।
आगे लिखते हैं, गुरुदेव वहाँ बड़े आनंद में थे, अकेले रहते थे, भीड़ भाड़ उतनी नहीं होती थी जितनी शांति निकेतन में। जब हम लोग ऊपर गए तो गुरुदेव बाहर एक कुर्सी पर चुपचाप बैठे अस्तेगामी सूर्य की ओर ध्यान स्तिमित नयनों से देख रहे थे। हम लोगों को देखकर मुस्कुराए, बच्चों से जरा छेड़छाड़ की, कुशल प्रश्न पूछे और फिर चुप हो रहे। राइटर क्या कहते हैं यहाँ पे, फिर वो चले गए गुरुदेव से मिलने के लिए और जब वो वहाँ पर गए तो देखा कि गुरुदेव बहुत खुश हैं, गुरुदेव बहुत आनंद में है। वो वहाँ अकेले रहते थे, वहाँ पर भीड़ भाड़ तो उतनी नहीं थी जितनी शांति निकेतन में हुआ करती थी। यानी शांति निकेतन में बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हुआ करती थी, लेकिन अभी जहाँ पर गुरुदेव रह रहे थे वहाँ पर उतनी भीड़ भाड़ नहीं थी, वो अकेले वहाँ रहते थे, राइट। अब आगे लिखते हैं कि जैसे ही वो लेखक अपने परिवार के साथ साथ गुरुदेव से मिलने के लिए गए, क्योंकि वो गुरुदेव तीन मंजिले पर रहते थे, सबसे ऊपर तल्ले पर रहते थे, तो वो लोग भी ऊपर गए गुरुदेव से मिलने के लिए। तो और गुरुदेव बाहर एक कुर्सी पर चुपचाप बैठे हुए अस्तेगामी सूर्य यानी सूर्य की ओर ध्यान लगाकर सूर्य को देख रहे थे। लेखक को देखकर और उनके परिवार को देखकर गुरुदेव मुस्कुराया और उनके बच्चों से ज़रा सा उन्होंने छेड़छाड़ की, बातें की और उन्होंने गुरुदेव ने पूछा कि कैसे हैं, कुशल कुशल प्रश्न पूछे और फिर वो चुप रहे। ठीक उसी समय उनका कुत्ता धीरे धीरे ऊपर आया और उनके पैरों के पास खड़ा होकर पूंछ हिलाने लगा और ठीक उसी वक्त गुरुदेव का जो कुत्ता है वो धीरे धीरे ऊपर आया, यानी तीन मंजिले मकान के ऊपर आ गया और उनके पैरों के पास खड़ा होकर वो कुत्ता अपना पूंछ हिलाने लगा। गुरुदेव ने उसकी पीठ पर हाथ फेरा। फिर जैसे ही उन्होंने अपने कुत्ते को देखा तो गुरुदेव ने अपने कुत्ते के पीठ पर वो हाथ फेरा। वो आंखें मूंद कर अपने रोम रोम से उस स्नेह रस का अनुभव करने लगा और जैसे ही गुरुदेव ने अपने कुत्ते के पीठ पर हाथ वो फेरने लगे तो वो अपनी आंखें मूंद कर उस प्यार को, उस स्नेह को वो अनुभव करने लगा। गुरुदेव ने हम लोगों की ओर देखकर कहा, देखा तुमने, ये आ गए, कैसे इन्हें मालूम हुआ कि मैं यहाँ हूँ? आश्चर्य है, और देखो कितनी परितृप्ति इनके चेहरे पर दिखाई दे रही है। और फिर वो कुत्ते के पीठ पर हाथ फेरते हुए उन्होंने क्या किया, गुरुदेव ने लेखक की ओर देखा और लेखक की ओर देखकर कहा कि देखा तुमने, ये कुत्ता यहाँ आ गया, इसे कैसे मालूम हुआ कि मैं यहाँ पर हूँ? बहुत ही आश्चर्य की बात है। और देखो कितनी परितृप्ति इनके चेहरे पर दिखाई दे रही है। यानी कुत्ता जैसे ही गुरुदेव के पास आया था और गुरुदेव ने उसके पीठ पर हाथ फेरना शुरू किया और कुत्ता उस स्नेह को आँख मूंद कर उस स्नेह का अनुभव करने लगा था। तो यही गुरुदेव कहते हैं कि इससे देखो कितनी परितृप्ति इसके चेहरे पर दिखाई दे रही है, क्योंकि कुत्ता जो होता है वो स्वामी भक्त भी होता है, राइट, वो स्नेह भी उसके अंदर होता है, राइट, ओके।
आगे राइटर कहते हैं कि हम लोग उस कुत्ते के आनंद को देखने लगे। किसी ने उसे राह नहीं दिखाई थी, ना उसे ये बताया था कि उसने उसके स्नेहदाता यहाँ से दो मील दूर हैं और फिर भी वो पहुँच गया। तो यहाँ राइटर क्या कहते हैं कि वो वो लोग यानी राइटर, लेखक और उनके जो परिवार थे वो लोग कुत्ते के आनंद को, उसकी खुशी को देखने लगे थे। हालांकि उस कुत्ते को किसी ने रास्ता नहीं दिखाया था और ना ही उस कुत्ते को किसी ने ये बताया था कि उनके जो स्नेहदाता हैं यानी जो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी हैं वहाँ से दो मील दूर है, राइट। तो फिर भी वो फिर, फिर भी वो वहाँ पहुँच गया। इसी कुत्ते को लक्ष्य करके उन्होंने आरोग्य में इस भाव की एक कविता लिखी थी। अब इसी कुत्ते को लेकर उन्होंने, रविंद्रनाथ जी ने अपनी एक कविता लिखी जो आरोग्य में छपी थी। और उन्होंने अपनी ये कविता में क्या लिखा था, उन्होंने अपनी कविता में लिखा था कि प्रतिदिन प्रातःकाल ये भक्त कुत्ता स्तब्ध होकर आसन के पास तब तक बैठा रहता है जब तक अपने हाथों के स्पर्श से मैं इसका संग नहीं स्वीकार करता, है ना। तो उन्होंने अपनी कविता में क्या लिखा है, लिखा है कि हर रोज़, हर रोज़ सुबह सुबह ये जो कुत्ता है वो गुरुदेव के पास आकर तब तक बैठा रहता है जब तक कि गुरुदेव उनको, उस कुत्ते को अपने हाथों से स्पर्श नहीं करते, राइट। और वो तब तक बैठा रहता था। इतनी ही स्वीकृति पाकर ही उसके अंग अंग में आनंद का प्रवाह बह बह उठता है। और जैसे ही गुरुदेव उसके पीठ पर हाथ फेरते हैं और उनको उसको उस कुत्ते को ये बताते हैं कि वो उसके साथ है, तो इस आनंद में वो बहुत खुश होता है। इस वाक्यहीन प्राणी लोक में सिर्फ यही एक जीव अच्छा बुरा सबको भेद कर संपूर्ण मनुष्य को देख सका है, उस आनंद को देख सका है जिसे प्राण दिया जा सकता है, जिसमें अहेतुक प्रेम ढाल दिया जा सकता है, जिसकी चेतना असीम चैतन्य लोक, लोक में राह दिखा सकती है। तो यहाँ राइटर क्या कहते हैं कि यही से एक ऐसा प्राणी है जो अच्छा और बुरा हर चीज़ को भेद कर संपूर्ण मनुष्य को देख सका है, उसके प्यार को समझ सका है और उसके आनंद को देख सका है, राइट। जैसे ही कोई आ, उनके जैसे कि रविंद्रनाथ टैगोर उस कुत्ते के पीठ पर हाथ फेरते थे तो वो उसको आनंदित होता था वो, तो उस आनंद को वो देख सका है, राइट। और ऐसे आनंद को देख सका है जिसे प्राण दिया जा सकता है, जिसमें वो बहुत खुश होता है, जिसमें अहेतुक प्रेम ढाल दिया जा सकता है। और इस तरह के प्रेम में, इस तरह का जो आनंद होता है उसमें प्रेम रहता है, जिसकी चेतना असीम चैतन्य लोक में राह दिखा सकती है, है ना, जिसकी जिसके आनंद में वो एक राह दिखा सकती है, वो पहचान सकता है कि कौन व्यक्ति किस तरह का है। जब मैं इस मूक हृदय का प्राणपण आत्मनिवेदन देखता हूँ जिसमें वो अपनी दीनता बताता रहता है, तब मैं ये सोच ही नहीं पाता कि उसने अपने सहज बोध से मानव स्वरूप में कौन सा मूल्य आविष्कार किया है। इसकी भाषाहीन दृष्टि की करुण व्याकुलता जो कुछ समझती है उसे समझा नहीं पाती और मुझे इस सृष्टि में मनुष्य का सच्चा परिचय समझा देती है।
लेखक यहाँ ये कहना चाहते हैं कि जैसे ही इस मूक हृदय का प्राणपण आत्मनिवेदन देखता हूँ, अब कुत्ता तो हमारी भाषा बोल नहीं सकता, वो अपने ही भाषा को समझ सकता है। एक जानवर दूसरे जानवर की ही भाषा को समझ सकता है, वो इंसानों की भाषा तो ना बोल सकता है, राइट। लेकिन वो जो मूक हृदय, वो ऐसी जो आत्मनिवेदन है, कुत्ता जो कि बोल नहीं पा सकता, लेकिन फिर भी उसकी जो आत्मनिवेदन जब भी लेखक देखते हैं जिसमें वो अपनी दीनता बताता रहता है, तो लेखक ये सोच भी नहीं पाते कि उसने किस तरह आसानी से मानव का कौन सा रूप उसने अस्वी-, अस्वीकार किया है। इसकी भाषाहीन दृष्टि की करुण व्याकुलता जो कुछ समझते उसे समझा नहीं पाती। यानी उसकी जो भाषाहीन दृष्टि है, जो कि कुत्ता बोल नहीं सकता, सिर्फ वो अपने एक्टिविटी से ही शो करता है, राइट। जैसे ही कोई जिसका नेचर अच्छा नहीं होता उसको देखकर वो भौंकता है, है ना, और जिसको वो अच्छा समझता है उसके सामने बैठकर अपनी पूंछ हिलाता है, राइट। तो जितनी भी सारी उसकी जो करुण व्याकुलता है, जो कुछ समझती है वो समझा नहीं पाती, और लेखक इस सृष्टि में मनुष्य का सच्चा परिचय समझा देती है, है ना। लेखक को जो कुत्ता है उसकी जो दृष्टि है, भाषाहीन दृष्टि की जो करुण व्याकुलता है, लेखक को ये जो दुनिया है, इस दुनिया में मनुष्य का जो सच्चा परिचय है वो समझा देती है, है ना। जिस तरह से कुत्ता क्या करता है, अच्छे लोगों के साथ अच्छा व्यवहार करता है और बुरे लोगों को वो देखकर भागता है। तो इस तरह से वो मनुष्य का किस तरह का परिचय है वो समझा देती है। इस प्रकार कवि की मर्म भेदी दृष्टि ने इस भाषाहीन प्राणी की करुण दृष्टि के भीतर उस विशाल मान, मानव सत्य को देखा है जो मनुष्य मनुष्य के अंदर भी देख नहीं पाता। तो यहाँ लेखक कहते हैं कि इस तरह से जो कवि की मर्म भेदी दृष्टि है, हालांकि एक मनुष्य दूसरे मनुष्य को भी नहीं समझ सकता तो वो जानवर को कैसे उसकी आ, भाषा को समझ सकता है। लेकिन यहाँ पर जो कवि है वो अपनी मर्म भेदी दृष्टि से ये जो भाषाहीन प्राणी है, जो कुत्ता है, बोल नहीं पाता, उसकी भी करुण दृष्टि के भीतर एक विशाल मानव सत्य को देखा है उन्होंने। किसने? रविंद्रनाथ जी टैगोर के बारे में यहाँ पर कहा जा रहा है। मनुष्य ने मनुष्य के अंदर भी नहीं देखा है, है ना। मनुष्य ही मनुष्य को नहीं पहचान सकता है, लेकिन जो यहाँ कवि है उन्होंने क्या किया, भाषाहीन जो प्राणी है उसके भी अंतर्मन को उन्होंने पहचान लिया है, राइट। ओके। मैं जब ये कविता पढ़ता हूँ तब मेरे सामने श्री निकेतन के तल्ले पर की वो घटना प्रत्यक्ष सी हो जाती है। अब जब भी आ, लेखक जो है रविंद्रनाथ टैगोर की जब ये कविता पढ़ते हैं जो उन्होंने अपने कुत्ते को लक्ष्य बनाकर लिखा था, तो वो जब भी ये कविता पढ़ते हैं तो उनके सामने श्री निकेतन के जो तीन तल्ले जो मकान है वहाँ पर जो तीन तल्ले मकान पर जो रहते थे रविंद्रनाथ जी टैगोर, वहाँ पर जो कुत्ता आकर आकर बैठा था आ, रविंद्रनाथ टैगोर जी के सामने, तो उस घटना को वो याद करने लग जाते हैं। आगे वो कहते हैं कि वो आंख मूंद कर अपरिसीम आनंद, वो मूक हृदय का प्राणपन आत्मनिवेदन मूर्तिमान हो जाता है। तो जिस तरह से वो आंख मूंद करके जो आनंद ले रहा था, गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जब उसके पीठ पर हाथ फेर रहे थे तो जिस तरह से वो आनंदित हो रहा था, तो वो उनके आ, उनके माइंड में आता है और वो उस घटना को याद करते हैं। उस दिन मेरे लिए वो एक छोटी सी घटना थी, आज वो विश्व की अनेक महिमाशाली घटनाओं की श्रेणी में बैठ गई थी, बैठ गई है। तो राइटर कहते हैं कि वो उस दिन वो जो घटना थी वो उनके लिए छोटी सी थी, लेकिन जैसे ही रविन्द्रनाथ जी टैगोर ने वो कविता लिखी, आज वो विश्व की महिमाशाली घटनाओं की श्रेणी में बैठ गई है। एक आश्चर्य की बात और इस प्रसंग में उल्लेख की जा सकती है। जब गुरुदेव का चिता भस्म कलकत्ते यानी कोलकाता से आश्रम में लाया गया, उस समय भी ना जाने किस सहज बोध के बल पर वो कुत्ता आश्रम के द्वार तक आया और चिता भस्म के साथ अन्यान्य आश्रमवासियों के साथ शांत गंभीर भाव से उत्तरायण तक गया। आचार्य क्षिति मोहन सेना सब सेन सबके आगे थे। उन्होंने मुझे बताया कि वो चिता भस्म के कलश के पास थोड़ी देर चुपचाप बैठा भी रहा। तो यहाँ पर राइटर क्या कहते हैं कि एक आश्चर्य की बात ये थी कि जब गुरुदेव का देहावसान हो गया था, चिता भस्म जब उनका कलकत्ते यानी कोलकाता से आश्रम में लाया गया, तो उस समय भी पता नहीं किस तरह वो कुत्ता आश्रम के द्वार तक आया था और चिता भस्म के साथ अन्यान्य आश्रमवासियों के साथ यानी चिता भस्म के साथ जो जो आश्रमवासी थे और जब वो शांत बैठे हुए थे, मौन में बैठे हुए थे, तो वो कुत्ता भी जहाँ जहाँ चिता भस्म गया वहाँ वहाँ वो गया और उन जब मौन में रह रहे थे आश्रमवासी, जिस वक्त मौन कर रहे थे, वो कुत्ता भी वहाँ पर बैठ करके वो भी शांत गंभीर स्वभाव में था। और आचार्य क्षिति मोहन सेन सबके आगे थे और उन लोगों ने राइटर को बताया, लेखक को बताया कि वो चिता भस्म के कलश के पास, यानी जो कुत्ता था वो चिता भस्म के कलश के पास थोड़ी देर चुपचाप बैठा भी रहा था। कुछ और पहले की घटना याद आ रही है। उन दिनों शांति निकेतन में नया ही आया था, गुरुदेव से अभी उतना धृष्ट नहीं हो पाया था। गुरुदेव उन दिनों सुबह अपने बगीचे में टहलने के लिए निकला करते थे। मैं एक दिन उनके साथ हो गया था। मेरे साथ एक और पुराने अध्यापक थे और सही बात तो ये है कि उन्होंने ही मुझे अपने साथ ले लिया था। गुरुदेव एक एक फूल पत्ते को ध्यान से देखते हुए अपने बगीचे में टहल रहे थे। तो यहाँ पर लेखक कहते हैं कि कुछ और घटना की अगर बात करें, कुछ और घटना अगर याद आ रही है, तो उन दिनों शांति निकेतन में वो लेखक जो थे वो नए नए ही आए थे और गुरुदेव से वो इतने ज़्यादा घनिष्ठ नहीं थे, इतने ज़्यादा क्लोज़ नहीं हो पाए थे। और गुरुदेव उन दिनों सुबह सुबह अपने बगीचे में टहला करते थे और जब वो टहलते, टहलने के साथ साथ वो एक एक फूल पत्ते को बड़े ध्यान से देखा करते थे।
तो जब वो गुरुदेव जिस वक्त टहल रहे थे अपने बगीचे में, तो वो उनके साथ, वो एक मित्र के साथ, एक पुराने अध्यापक हैं, उनके साथ वो वहाँ मिलने गए थे गुरुदेव रविंद्रनाथ जी से, राइट। और सही बात तो ये है कि जो जो अध्यापक थे उन्होंने ही लेखक को अपने साथ ले लिया था और उक्त अध्यापक महाशय से बातें करते जा रहे थे। तो जैसे ही लेखक और अध्यापक महाशय उनसे मिलने के लिए गए थे और गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर बगीचे में टहल रहे थे, तो वहाँ पर जो अध्यापक महाशय थे से गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर जी बात कर रहे थे। मैं चुपचाप सुनता जा रहा था। गुरुदेव ने बातचीत के सिलसिले में एक बार कहा, अच्छा साहब, आश्रम के कौवे क्या हो गए? उनकी आवाज़ सुनाई ही नहीं देती। ना तो मेरे साथी उन अध्यापक महाशय को ये खबर थी और ना मुझे ही। तो बात करते करते, बात जब कर रहे थे रविंद्रनाथ टैगोर जी अध्यापक महाशय से, तो लेखक सिर्फ सुन चुपचाप सुनते जा रहे थे। गुरुदेव ने बातचीत के दौरान ही उनसे कहा, अध्यापक जी से कहा कि अच्छा साहब, आश्रम के कौवे कहाँ चले गए, आश्रम के कौवे क्या हो गए, उनकी आवाज़ तो सुनाई ही नहीं दे रही है। तो उस वक्त जो अध्यापक थे उनको भी ये खबर नहीं थी और ना ही लेखक को ये खबर थी। उन्होंने उस तरफ ध्यान ही नहीं दिया था कि आश्रम के कौवे कहाँ चले गए थे, राइट। बाद में मैंने लक्ष्य किया कि सचमुच कई दिनों से आश्रम में कौवे नहीं दिख रहे हैं। मैंने तब तक कौवों को सर्वव्यापक पक्षी ही समझ रखा था। अचानक उस दिन मालूम हुआ कि ये भले आदमी भी कभी-कभी प्रवास को चले जाते हैं या चले जाने को बाध्य होते हैं। एक लेखक ने कौवों के आधुनिक साहित्यिकों से उपमा दी है क्योंकि इनका मोटो है मिसचीफ फॉर मिसचीफ सेक, शरारत के लिए ही शरारत। तो क्या कौवों का प्रवास भी किसी शरारत के उद्देश्य से ही था से ही था? प्रायः एक सप्ताह के बाद बहुत कौवे दिखाई दिए। लेखक यहाँ कहते हैं कि बाद में लेखक बाद में लेखक ने यह गौर किया कि सचमुच में कई दिनों से आश्रम में कौवे दिखाई नहीं दे रहे थे। उन्होंने तो कौवों को सिर्फ सर्वव्यापक पक्षी ही समझ रखा था और अचानक उस दिन ये मालूम हुआ कि ये जो कौवे हैं कभी-कभी एक जगह से दूसरी जगह चले भी जाते हैं या चले जाने को बाध्य हो जाते हैं। एक लेखक ने कौवों के आधुनिक साहित्यिकों से उपमा दी है। एक लेखक कौवों के लिए एक उपमा दी है कि इनका जो मोटो है यानी मिसचीफ फॉर मिसचीफ से, यानी इनका मोटो है कि शरारत के लिए ही शरारत। तो क्या कौवों का प्रवास यानी कौवों का एक जगह से दूसरी जाना जगह जाना भी क्या ये शरारत के उद्देश्य से ही था? तो प्रायः एक सप्ताह के बाद बहुत सारे कौवे दिखाई देने लगे, यानी जब वो वहाँ से चले गए थे तो फिर वापस बहुत सारे कौवे बाद में आ गए थे। एक बार एक दूसरी बार मैं सवेरे गुरुदेव के पास उपस्थित था। उस समय एक लंगड़ी मैना फुदक रही थी।
फिर लेखक कहते हैं कि दूसरी बार सवेरे सवेरे वो गुरुदेव के पास ही वो प्रेजेंट थे और उस समय एक लंगड़ी मैना जो थी वो फुदक रही थी। गुरुदेव ने कहा, देखते हो ये युद्ध भ्रष्ट है, रोज़ फुदकती है, ठीक यहीं आकर मुझे इसकी चाल में करुण भाव दिखाई देता है। तो जैसे ही गुरुदेव ने उस मैना को देखा तो उन्होंने लेखक से कहा कि देखते हो ये यहाँ पर रोज़ आती है और ठीक यहीं पर आकर फुदकती है और इसकी ऐसी चाल है जिसमें मुझे एक करुण भाव दिखाई देती है। किसे? रविंद्रनाथ टैगोर कहते हैं कि उन्हें एक करुण भाव दिखाई देती है, राइट। गुरुदेव ने अगर कहना अगर कहना दिया होता तो मुझे इसका उसका करुण भाव एकदम नहीं दिखता। तो लेखक कहते हैं कि अगर गुरुदेव ये नहीं कहते कि उसकी चाल में उन्हें एक करुण भाव दिखाई देती है तो शायद लेखक को भी वो नहीं दिखता। लेखक कहते हैं मेरा अनुमान था कि मैना करुण भाव दिखाने वाला पक्षी है ही नहीं, वो दूसरों पर अनुकंपा ही दिखाया करती है। तीन चार वर्ष से मैं एक नए मकान में रहने लगा हूँ। मकान के निर्माताओं ने दीवारों में चारों ओर एक एक सुराख छोड़ रखी है। ये कोई आधुनिक वैज्ञानिक खतरे का समाधान होगा। सो एक मैना दंपति नियमित भाव से प्रतिवर्ष यहाँ गृहस्थी जमाया करते हैं, तिनके और चिथड़ों का अंबार लगा देते हैं। तो यहाँ पर लेखक कहते हैं कि लेखक का ये मानना था कि मैना जो है वो करुण भाव दिखाने वाला पक्षी तो है ही नहीं है, वो दूसरों पर अनुकंपा ही दिखाया करती है। लेखक आगे कहते हैं कि तीन चार साल से वो एक नए मकान में रहने लगे हैं और मकान बनाने वाले जो हैं उन्होंने दीवारों में चारों ओर एक एक सुराख छोड़ रखी है। शायद ये आधुनिक वैज्ञानिक खतरे का समाधान होगा, शायद ये वैज्ञानिक तरीके का कोई समाधान होगा। तो जो एक मैना दंपति यानी मैना की जो जोड़ी है तो वो हमेशा नियमित भाव से रेगुलर हर साल वहाँ पर गृहस्थी जमाया करते हैं, यानी वहाँ पर आकर के अपना घोंसला बनाया करते हैं। और वो घोंसला कैसे बनाते हैं? तिनकों और चीथड़ों से। और जब वो घोंसला बनाते हैं तो तिनके और चीथड़ों का वो अंबार लगा देते हैं। भले मानस गोबर के टुकड़े तक ले आना नहीं भूलते। हैरान होकर हम सुराखों में ईंटें भर देते हैं, परंतु वे खाली बची जगह का भी उपयोग कर लेते हैं। पति पत्नी जब कोई एक तिनका लेकर सुराख में रखते हैं तो उनके भाव देखने लायक होते हैं। पति पत्नी देवी का तो क्या कहना, एक तिनका ले आई तो फिर एक पैर पर खड़ी होकर जरा पंखों को फटकार दिया, चोंच को अपने ही परों से साफ कर लिया और नाना प्रकार की मधुर और विजयोद्घोषी वाणी में गान शुरू कर दिया। तो लेखक क्या कहते हैं कि जब भी वो घोंसला बनाती है तो वो हर चीज़ तिनके चीथड़े लाकर अंबार लगा देते हैं और साथ साथ में वो गोबर के टुकड़े तक भी लाना नहीं भूलते। और इससे क्या होता है कि जो लेखक थे वो हैरान होकर सुराखों में ईंट भर देते थे, लेकिन कहीं कहीं पर जो खाली बची जगह हुआ करती थी तो वो मैना दंपत्ति उसे भी यूज़ कर लिया करते थे।
तो वो जो मैना दंपति जिसमें पति और पत्नी थे, वो कोई एक तिनका लेकर सुराख में रखते थे और उनके भाव देखने लायक होते थे। जो पत्नी होती थी, जो मैना होती थी, वो दे वो उसका तो कहना ही कुछ और था। वो एक तिनका लेकर आती थी और एक पैर पर खड़ी हो खड़ी होकर अपने पंखों को फटकार दिया करती थी और अपने ही चोंच से अपने परों को साफ कर लिया करती थी और तरह तरह की मधुर आवाज़ में वो गाना गाना शुरू कर देती थी, जिस तरह से मैना अपनी आवाज़ निकालती है, राइट। आगे लेखक कहते हैं कि हम लोगों की तो उन्हें कोई परवाह ही नहीं रहती। लेखक कहते हैं कि जो मैना दंपति थे उन्हें तो उन लोगों की कोई परवाह ही नहीं रहती। बेपरवाह होकर वो क्या करते थे, अपना घोंसला बनाया करते थे, राइट। आगे लिखा है, अचानक किसी समय अगर पति देवता भी कोई कागज़ का या या कागज़ का या गोबर का टुकड़ा लेकर उपस्थित हुए तब तो क्या कहना। दोनों के नाच गान और आनंद नृत्य से सारा मकान मुखरित हो उठता है। तो जब मैना आती थी, अपने साथ तिनका लाती थी, तो वो अपने पंख फड़फड़ाती थी, अपने पंखों को संवारती थी और गाना गाती थी। और उसी वक्त जब जो पति मैना है अगर वो लेकर आता था कोई कागज़ या गोबर का टुकड़ा लेकर आ जाता था, तो फिर कहना ही क्या, दोनों ही एक साथ नाचते थे, गाते थे और आनंद नृत्य से सारा मकान मुखरित हो उठता था। इसके बाद ही पत्नी देवी जरा हम लोगों की ओर मुखातिब होकर लापरवाही भरी अदा से कुछ बोल देती हैं। और लेखक क्या कहते हैं कि मैना क्या करती थी, फिर वो लेखक और लेखक के परिवार की तरफ देखकर वो अपने पति से बोल देती थी। पति देवता भी मानो मुस्कुराकर हमें देखते कुछ रिमार्क करते और मुंह फेर लेते हैं। यहाँ पर लेखक कहते हैं कि जैसे ही जो पत्नी मैना है वो अपने पति से जब वो कहती थी लेखक को देख करके, तो वो जो मैना पति मैना है वो भी लेखक की ओर देखते थे और मुस्कुराकर वो अपना मुंह फेर लेता था। पक्षियों की भाषा तो मैं नहीं जानता, पर मेरा निश्चित विश्वास है कि उनमें कुछ इस तरह की बातें हो जाया करती थी। अब लेखक अनुमान लगा रहे हैं, वो पक्षी पक्षियों की भाषा तो नहीं जानते, लेकिन फिर भी उनका विश्वास है कि वो कुछ इस तरह से बातें किया करते होंगे। तो यहाँ पर मैना दो जो आ, मैना जोड़ी है, वो एक पत्नी और एक पति, जिसके बारे में लेखक ने कहा है, उनकी कन्वर्सेशन कैसी हो सकती है ये लेखक ने यहाँ पर लिखा है। पत्नी मैना क्या कहती है कि ये लोग यहाँ कैसे आ गए जी, यहाँ कौन, लेखक, लेखक यहाँ कैसे आ गए। तो मैना पति क्या है वो बोलते होंगे कि बेचारे आ गए हैं तो रह जाने दो, क्या कर लेंगे। इस पर पत्नी कहती होगी कि लेकिन फिर भी इनको इतना तो ख्याल होना चाहिए कि यह हमारा प्राइवेट घर है, है ना, जहाँ पर वो अपना घोंसला बना रहे हैं वो उनका प्राइवेट घर है। तो इस पर पति मैना जो है वो कहते होंगे कि आदमी जो है इतनी अकल कहाँ, यानी वो आ, लेखक के बारे में कह रहे हैं कि ये तो आदमी है, इनको इतनी अकल ही कहाँ है कि जहाँ जिसका प्राइवेट घर होता है वहाँ पर उनको नहीं आना चाहिए, राइट।
उनको ख्याल होना चाहिए। इस पर पत्नी मैना भी कहती होगी कि पत्नी जाने भी दो। इस पर पति मैना कहते होंगे कि और क्या। लेखक आगे कहते हैं, सो इस प्रकार की मैना कभी करुण हो सकती है, ये मेरा विश्वास ही नहीं था। तो इस तरह से लेखक कहते हैं कि मैना के, मैना भी कभी करुण हो सकती है, अच्छी हो सकती है, करुण हो सकती है, दया भाव उसमें भी हो सकता है, ये इसका लेखक का यकीन नहीं था। गुरुदेव की बात पर मैंने ध्यान से देखा तो मालूम हुआ कि सचमुच ही उसके मुख पर एक करुण भाव है। लेखक कहते हैं कि जैसे ही रविंद्रनाथ टैगोर जी ने मैना के बारे में कहा था तो उस वक्त गुरुदेव की बातों पर ध्यान देने से, गुरुदेव की बातों को सुनने से उन्हें ये मालूम हुआ कि सचमुच ही उसके मुख पर एक करुण भाव है। शायद ये विधुर पति था, यानी जिसकी पत्नी नहीं थी, जो पिछली स्वयंवर सभा के युद्ध में आहत और परास्त हो गया था, या फिर ये विधवा पत्नी हो सकती है जो पिछले बिड़ाल के, यानी जो बिल्ला होता है, उसके आक्रमण के समय पति को खोकर युद्ध में ईषत् चोट खाकर, यानी बिल्ला से लड़ते हुए वो एकांत विहार कर रही है, यानी अकेले ही वो चल रही है। हाय, क्यों इसकी ऐसी दशा है, क्यों इसकी ऐसी पोजीशन, क्यों ऐसी इसकी दशा है। शायद इसी मैना को लक्ष्य करके गुरुदेव ने बाद में एक कविता लिखी थी जिसके कुछ अंश का सार इस प्रकार है। फिर वो लेखक क्या कहते हैं कि शायद इसी मैना को लक्ष्य करते हुए गुरुदेव ने बाद में एक और कविता लिखी, एक कविता लिखी थी जिसके कुछ अंश का जो सार है वो यहाँ पर लेखक ने बताया है। उस मैना को क्या हो गया है, यही सोचता हूँ कि वो दल से अलग होकर अकेली रहती है। पहले दिन देखा था सेमर के पेड़ के नीचे मेरे बगीचे में, जान पड़ा जैसे एक पैर से लंगड़ा रही हो। यहाँ पर जो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने मैना को लक्ष्य करके जो कविता लिखी है, उनका जो सार यहाँ पर लेखक ने बताया है, उस सार में क्या है, उस सार में ये है कि लेखक ने, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने मैना के बारे में कहा है कि ये मैना को क्या हो गया है, यही सोचता हूँ क्यों वो अपने ग्रुप से अलग होकर ये अकेली रहती है। पहले ही दिन देखा था कि सेमर के पेड़ के नीचे मेरे बगीचे में इस मैना को, और उस वक्त मालूम हुआ था कि जैसे ये एक पैर से लंगड़ा रही हो। इसके बाद उसे रोज़ सवेरे देखता हूँ। कौन कह रहे हैं यहाँ पर? रविंद्रनाथ टैगोर अपनी कविता में कह रहे हैं कि इसके बाद उसे रोज़ सवेरे देखता हूँ, संगीहीन होकर कीड़ों का शिकार करती फिरती है, है ना। यानी कि वो बिना ग्रुप के अकेले ही वो क्या करती है, कीड़ों का शिकार करती रहती है। और फिर वो बरामदे में चढ़ जाती है, नाच नाच कर चहलकदमी भी किया करती है, और जो लेखक से रविंद्रनाथ टैगोर जी से ज़रा भी नहीं डरती है। ऐसी इसकी दशा क्यों है?
समाज के किस दंड पर उसे निर्वासन मिला है, यानी समाज के किस वजह से उसे निर्वासन मिला है, दल के किस अविचार पर उसने मान किया है। कुछ ही दूरी पर और मैनाएं बकझक कर रही हैं। तो यहाँ पर लेखक जो रविंद्रनाथ टैगोर जी ने अपने कविता में लिखा क्या है कि ग्रुप के किस अविचार पर उसने मान किया है। कुछ ही दूरी पर बहुत सारी और भी मैनाएं बकझक कर रही हैं, घास पर उछल कूद भी रही हैं, उड़ती फिरती हैं और जो वृक्ष की शाखाओं पर वो उड़ती रहती हैं। और इस बेचारी को ऐसा कुछ भी शौक नहीं है। यानी लेखक के सामने, रविंद्रनाथ टैगोर जी के सामने जो मैना है उसे ऐसा कुछ भी शौक नहीं है। इसके जीवन में कहाँ कौन सी प्रॉब्लम है, यही सोच रहा हूँ। सवेरे की धूप में मानो वो सहज मन से आहार चुगती हुई, अपने लिए खाना ढूंढती हुई, चुगती हुई, झड़े हुए पत्तों पर ही वो कूदती फिरती है सारा दिन। किसी के ऊपर इसका कुछ अभियोग है, ये बात बिल्कुल नहीं जान पड़ती। इसकी चाल में वैराग्य का तो गर्व भी तो नहीं है, दो आग से जलती आंखें भी तो नहीं दिखती इत्यादि, है ना, कि उसकी जो आंखें हैं वो आग से जलती आंखें भी तो नहीं दिखती। और बहुत सारी उन्होंने अपनी कविताओं में मैना के बारे में लिखा है। लेखक कहते हैं कि जब मैं इस कविता को पढ़ता हूँ तो उस मैना की करुण मूर्ति अत्यंत साफ होकर सामने आ जाती है। लेखक कहते हैं कि जब भी मैं रविंद्रनाथ टैगोर जी की इस कविता को पढ़ता हूँ तो उस मैना की जो करुण मूर्ति है, जिस मैना के बारे में रविंद्रनाथ टैगोर जी ने कहा है, कहा था, तो उस मैना की जो करुण मूर्ति है अत्यंत साफ होकर वो लेखक के सामने आ जाती है। कैसे मैंने उसे देखकर भी नहीं देखा और किस प्रकार कवि की आंखें उस बेचारी के मर्म स्थल तक पहुंच गई। सोचता हूँ तो हैरान रहता हूँ। एक दिन वो मैना उड़ गई। सायंकाल कवि ने उसे नहीं देखा। जब वो अकेले जाया करती है उस डाल के कोने में, जब झिंगुर अंधकार में झनकारता रहता है, जब हवा में बांस के पत्ते झरझराते रहते हैं, पेड़ों की फांक से पुकारा करता है नींद तोड़ने वाला संध्या तारा, कितना करुण है उसका गायब हो जाना। तो लेखक क्या कहते हैं कि जब भी मैं इस कविता को पढ़ता हूँ तो वो जो मैना है जिसके बारे में रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लेखक से कहा था, तो उसकी उस मैना की करुण मूर्ति अत्यंत साफ होकर लेखक के सामने आ जाती है और लेखक ने उसे देखकर भी नहीं देखा था, राइट। और किस तरह से कवि की इतनी दूरदृष्टि थी कि उन्होंने उस बेचारी मैना के मर्म स्थल तक वो पहुंच गई थी। और लेखक ये सोचते हैं तो हैरान हो जाते हैं। और एक दिन वो मैना उड़ गए। शाम को कवि ने उसे नहीं देखा। और जब वो अकेले जाया करती थी उस डाल के कोने में, यानी जब वो अकेले ही जाया करती थी, ग्रुप में नहीं होती थी, अकेले ही वो रहती थी, और जब वो उस डाल के कोने में जाती थी।
अकेले ही वो क्या करती थी, दाना चुगती थी और ग्रुप में वो नहीं शामिल होती थी। तो वो क्या करती थी कि डाल के एक कोने में चली जाती थी जहाँ पर झिंगूर जो है अंधकार में ही झनकार झनकारता रहता था, आवाज़ें निकालता रहता था। और जब हवा में बांस के पत्ते झरझराते रहते थे तो पेड़ की फाँक से जो पुकारा करता है नींद तोड़ने वाला संध्या तारा, है ना, तो संध्या तारा नज़र आता था, बांस के पत्ते झरझराते रहते तो उस कोने में जा कर के वो क्या करती थी, हमेशा जाया करती थी। और फिर जैसे ही वो गायब हो गई तो उसका गायब होना भी कितना करुण है, है ना। वो मैना भी करुण थी और उसका गायब हो जाना भी कितना करुण है, राइट। तो ये थी चैप्टर ek kutta aur ek Maina. आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आई है। समझ में आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में गद्य खंड हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग काव्य खंड पढ़ेंगे, राइट। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में और हाँ, लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए चैप्टर के साथ। Thank you.